सबका स्वागत है आज प्रधान मंतरी नरेवनर मोदी जी के अध्यक्षता में मंतरी मंडल की बैठों खुई उसमें अनेक विश्यों पर चर्चा हुई हमें पता है कि भारत में वैक्सिनेशन अच्छा और तेजी से हो रहा है आज तक 4 करोड 85 लाख लोगों को 4 करोड 85 लाख टीके लगे हैं डोसेस मिले हैं चार करोड से भी आधिक है जिनको दोनों एक डोस मिला है और उपर 80 लाख लगबग लोग ऐसे है कि जिनको दूसरा डोस भी मिला है पिछले 24 गंटे में रेकॉर्ड साड़े 32 लाख 32 लाख 54 थाउसन इतने डोसेस कल 24 गंटे में दिये गए है और कितना अच्छा चल रहा है तेजी से चल रहा है फरवरी में जहां रोज का एवरेज मंत्ली यहने 30 दिन का एवरेज रोज 377 था मार्च में वो 15 लाख 54 थाउसन हो गया लगबग 4 गंटे से ज़्यादा बढ़ा और पिछले सब्ता में भी रोज 20 लाख हुए और कल 32 लाख हुए तो भारत में वैक्सिनेशन का काम अच्छे तरीके से चल रहा है और तेजी से भी चल रहा है आपको ये भी मालूम है कि पहले हेल्थ वर्कर्स और फ्रंट लाइन वर्कर्स इन सब के लिए वैक्सिनेशन की सुविधा की गई और वो आज भी जारी है कुछ लोग जो बचे है उनका आज भी हो सकता है फिर 16 फर्वरी से 60 से उपर जो बुजुर्ग है उन सब को जिनकी उमर 60 से उपर है ऐसे सभी लोगों को वैक्सिन मिलने की सुविधा उपलब्द करी थी और 45 to 60 45 से 60 तक जिनकी उमर है अगर उनको कोई बीमारी है तो बीमारी का सर्टिपिकेट लाने के बाद ही उनको वैक्सिन अभी तक मिलता था लेकिन जैसे मैंने कहा आज मंत्री मंडल के बैठक में चर्चा हुई और विशेशग्यों की सलाह टास्पोर्स का सलाह और वग्यानिक आधार पर दो फैसले किये गया पहला फैसला यह कि एक एप्रिल के बाद 45 से उपर कोई भी हो जिसको बीमारी है या नहीं है सबको वैक्सिन उपलब्द होका सो फ्रॉम फ्रॉम एप्रिल एनिबड़ी हुई इस ओवर 45 एज विल गेट वैक्सिनेशन इवन दो ही आज नो को मॉर्बिड़ीज उसके लिए उसे अब कोई दाखिला लाने की सर्टिफिकित लाने की जुरत नहीं है 45 उम्र है उसको मिलेगा 45 से उपर तो ये बड़ा बेस के तरफ हम जा रहे हैं और दूसरा भी नहीं लिया वाग्यानिक आधार पर टास्पोर्स के सला से कि जो वैक्सिन के दर्मयान ये पहले बताए था कि पहले डोस के बाद चार या छे सप्ता में ही वैक्सिन लेना चाहिए दूसरा डोस लेकिन अब वैज्यानिकों ने पाया है कि कोवी शीर्ड का डोस चार से आठ सप्ता के दर्मयान लेना ठीक है यानि आठ सप्ता तक उसका अंतर बढ़ा सकते हैं उसका ला भी है इसलिए हमारी सबको दर्खास्त है कि जो भी पैटालिस के उपर है सब लोग अपना नाम रजिस्टर करें और अपाइट्मेंट लेकर वो टीका लगाए वैक्सिन करें और एक और बात कहना चाहता हूँ कि वैक्सिन परियाप्त मात्रा में उपलद है उसकी चिंता करने की जुरत नहीं है और भारत को आभि माना है कि भारत के दोनों वैक्सिन बहुत अच्छे सफल है खुद प्रधान मंत्री ने को वैक्सिन लेकर एक तरह से उस मोहिम का शुभारम किया था और इसलिए कोई भी वैक्सिन ले डॉक्टर के सला से दुसरा डोस ले और अपना नाम रजिस्टर करके पहले वैक्सिन ले ले और पैटालिस से उपर कोई भी हो उसको अभी वैक्सिन मिलेगा So, today, cabinet discussed one important issue of more vaccinations as we have already achieved speedy and good vaccination campaign तिल today बेरे वे वी वाज़ हैंगा उताइ बाज़ जाओ sebelum दून आफ पूर स्ट strain्जा टीज के आगए टीजर मेशन इून स्टीज की जैर हैंगा आग गारइव लाओ टीज ketchup s wider दो As you know, all the health and frontline workers and people above 60 were allowed to, in batches, to, in phases to take vaccines and even it was allowed that anybody above 45 age with comorbidities will also get vaccine. But now, today, after discussion and the advice from the task force and scientists, this is decided that from 1st April, the vaccine will open for everybody above 45 years of age. So, we request that all eligible people should immediately register from 1st April and get vaccinated because that is basically the shield against the disease. In a second decision also, the advice given by these scientists and world scientists bodies also, that the second dose can be administered between 4th and 8th week, particularly for COVID shield. And let me tell you, so our appeal is that all above 45 should take vaccine as early as possible. That will provide them the shield against the corona disease and they should register for getting it vaccinated. And also, let me clarify that vaccines are available in enough number, there is no scarcity, and supply chains and supply line is intact. And so, all should, and I am very sure, and I am very sure that all of these people will be happy and will come with vaccination as soon as possible. I want to say that. Number 29. सभी कर्मचारी हो कोई भी नागरी को वो वैक्सिन ले ही सकता और वैक्सिन में सरकार ने ही एक व्यवस्ता की है कि जो सरकारी व्यवस्ता में वैक्सिन लेगा उसे मुफ्ट मिलती है जो प्राइवेट में लेगा उसको डाइसो रुपे में एक डोस मिलता है और कम्पनियों ने आने कम्पनियों ने ये भी किया कि खर्मचारी वहाँ जाकर अगर प्राइविट में लेकर आते हैं तो उनको रिंबर्स भी किया तो आज निर्ना ये हुआ है आपका सुझाव हमने सुना है येस आपने जो चार से आठ हफते में जो दूसरी डोच की बात की वो क्यों कोविश हिल्ड के लिए है या कोविश है हाँ यह एक अपने डॉक्टर बताएंगे किसको कब लेना है चार सपता या पाच सपता या छे सपता या साथ सपता यह अपने-अपने डॉक्टर बताएंगे लिए कि सब्वाब में कई कैसे जा रहे हैं और उसमें एक खबर आई एक है कि 80 % के आसपस कैसे वो UK variant है सर तो ये क्या चिंता के UK variant है मतलब वहां का वो जो वाइरस होता है ऐसा है ये वाइरस मैं तो कोई इस विशे का हेल्थ का एक्सपर्ट नहीं हूँ लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि ये अनेक variant में नए नए रूप से उभर के आता है और इसी के लिए वैक्सिन कैम्पेन बहुत महतोपूर्ण है सब लोग जो इलिजिबल है वो सब वैक्सिन कर ले क्योंकि यही एक मातर कवच है अपना सुरक्षा कवच मास्क तो और भी साल देड़ साल लगाना ही पड़ेगा दूरी बनाए रखनी ही पड़ेगी लेकिन और हाथ दोने ही पड़ेंगे बार बार लेकिन एक करने की जुरत है कि वैक्सिन लेने से अपने को एक बहुत इंपॉर्टन सुरक्षा कवच मिलता है और यही उस खर्त है